आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हमारा प्रश्न है, किसी कक्षा में 50 छात्र हैं जिनमें से 30 ने भौतिक शास्त्र तथा 40 ने गणित विषय लिया है। उन छात्रों की संख्या ज्ञात कीजिए जिन्होंने केवल गणित लिया है और दूसरा प्रश्न है केवल भौतिक शास्त्र लिया है। ठीक है तो आइए इसे हल करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुल विद्यार्थियों की संख्या 50 है तो यहाँ पे हम कुल संख्या को मान लेते हैं टी तो यहाँ पे हो जाएगा एन टी बराबर 50 ठीक है, जिनमें से 30 ने भौतिक शास्त्र लिया है। यहाँ पे हम भौतिक शास्त्र को पी मान लेते हैं फिजिक्स तो यहाँ पे हो जाएगा एन पी बराबर 30 और गणित लेने वालों की संख्या है 40 तो यहाँ पे गणित को हम मान लेते हैं एम तो यहाँ पे हो जाएगा एन एम बराबर 40 ठीक है। और प्रश्न में हमें बोला गया कि कक्षा में 50 छात्र हैं जिनमें से कुछ छात्रों ने भौतिक लिया है तथा कुछ छात्रों ने गणित लिया है, मतलब सभी छात्रों ने इनमें से कम से कम एक विषय लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम 50 को लिख सकते हैं एन पी यूनियन एम के बराबर, मतलब या तो उन्होंने भौतिक लिया है या फिर गणित लिया या फिर दोनों लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम उन छात्रों की संख्या पता कर सकते हैं जिन्होंने इन दोनों विषयों को लिया है, तो यहाँ पे उनकी संख्या हो जाएगी एन पी इंटरसेक्शन एम, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम इसकी संख्या पता कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा एन पी यूनियन एम बराबर होता है N P plus N M minus N P intersection M, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ जाएगा, देखिए इसकी संख्या है 50 बराबर हो जाएगा एन पी जिसकी जिसका मान है 30 प्लस एन एम, ये है 40 के बराबर minus N P intersection M, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा एन पी इंटरसेक्शन एम बराबर हो जाएगा 30 प्लस 40 70 माइनस 50, तो ये आ गया बराबर 20 के, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमें वो संख्या पता चल गई उन विद्यार्थियों की संख्या जो दोनों विषय पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें बताना है कि जो सिर्फ गणित पढ़ते हैं, मतलब N M intersection P dash, मतलब जो सिर्फ गणित पढ़ते हो लेकिन भौतिकी ना पढ़ते हो, और यहाँ पे केवल भौतिक शास्त्र लिया हो, तो यहाँ पे हो जाएगा इनकी संख्या एन इंटरसेक्शन एम डैश, ठीक है। मतलब यहाँ पे ये भौतिक पढ़ते हो लेकिन गणित ना पढ़ते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा, देखिए यहाँ पे हम पहले का मान निकालेंगे तो ये हो जाएगा N M intersection P dash बराबर हो जाएगा यहाँ पे एन एम माइनस यहाँ पे एन एम इंटरसेक्शन पी, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा बराबर, देखिए यहाँ पे एन एम का मान है 40 माइनस हम कर देते हैं दोनों विषय पढ़ने वालों की संख्या, क्योंकि यहाँ पे 40 जो गणित पढ़ते हैं उनमें से 20 विद्यार्थी भौतिकी भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम इनकी संख्या को माइनस कर दें तो यहाँ पे ये आ जाएगा 20 जो कि सिर्फ गणित पढ़ने वालों की संख्या हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा N M intersection P dash का मान। तो ये हो गया हमारा पहला आंसर। अब दूसरा प्रश्न है यहाँ पे कि जो सिर्फ़ भौतिकी पढ़ते हो तो उनकी संख्या हो जाएगी N P intersection M dash, ठीक है? तो ये बराबर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे कुल भौतिकी पढ़ने वाले की संख्या है तीस तो यहाँ पे हो जाएगा एन पी माइनस इसमें से 20 विद्यार्थी गणित पढ़ते हैं तो यहाँ पे हम उनकी संख्या को माइनस कर देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा एन एम इंटरसेक्शन पी या फिर पी इंटरसेक्शन एम और ये बराबर हो जाएगा एन पी भौतिकी पढ़ने वाले की संख्या तीस है, माइनस दोनों विषय पढ़ने वाले की संख्या है बीस तो यहाँ पे हम इसे माइनस कर देंगे तो यहाँ पे ये आ जाएगा N P intersection M dash बराबर हो जाएगा दस के, ठीक है? तो ये हो गया हमारा पहला आंसर और ये हो गया हमारा दूसरा आंसर। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।